नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। ANM 9212 भर्ती में सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आने के बाद सात हज़ार एक सौ नवासी फ्रेश सेलेक्टेड बहनों के नियुक्ति पत्र वितरण का कार्यक्रम स्थगित किया गया है। ये जानकारी हमने आपको रात को लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास दी थी। हालांकि कोर्ट ऑर्डर पहले ही आ गया था विभाग के पास या आयोग के पास या सरकार के पास, लेकिन उस पर डिसीजन लेने में इतना समय लगा और उसके बाद फिर ऑफिशियल नोटिस जारी की गई। जिलेवार भी नोटिस जारी कर दी गई है सुबह तक। अब इसमें दिक्कत हो भी बहुत सारी बहनों को कि सीएमओ अपने ज़िले में पहुंच गए थे, बहुत सारी बहनें सीएससी पर पहुंच रही थी जिनको लखनऊ आना था अपने अपने ज़िले के सीएससी पर, वहां से फिर लखनऊ के लिए जो बसें थी उनको लेकर के आने वाली थी। बहुत सारी दिक्कतें हुई। यहाँ पर हमने बात भी की है कुछ लोगों से जो विधिक जानकार हैं और इसमें किस प्रकार से क्या दिक्कत हुई है और मेरिट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, नई कटाव बनेगी या जो कुछ भी चीज़ें हैं, नियुक्ति पत्र कब तक फिर दोबारा से वितरण होगा। तो वीडियो को आप एक बार पूरा कंप्लीट जरूर सुनिएगा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो 277 सीटें हैं, टोटल 921 में से 644 पर ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी मिल गए थे उनके वैलिड प्रमाण पत्रों के आधार पर, लेकिन 277 सीटें खाली रह गई थी जो कि नियमानुसार अनारक्षित में जोड़ी जानी थी और उसको आयोग की तरफ से नियमानुसार अनारक्षित में जोड़ते हुए उन सीटों पर भी जो भी अभ्यर्थी मेरिट में आ रहे थे अनरिजर्व की, चाहे वो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी रहे हों या फिर ओबीसी की या फिर एससी की या फिर एसटी के, उनको भी सिलेक्शन दिया गया। कल हमने बिल्कुल क्लियर आपको बताया था, ये जो रात वाला वीडियो था, कि 277 में सभी अभ्यर्थी हैं, ओबीसी भी हैं, एससी भी हैं, जनरल भी हैं। आखिर ये पता कैसे चलेगा कि इनमें कौन-कौन से अभ्यर्थी हैं? तो ये लिस्ट UPSSSC आयोग, आयोग के द्वारा दी जाएगी, उनके पास सारा डाटा है, उन्हें सब पता है, तो ये लिस्ट वही दे सकते हैं और ये लिस्ट उन्हीं को देना है। अभी जो ईडब्ल्यूएस की जो बहनें, याचिकाकर्ता बहनें जो सुप्रीम कोर्ट में गई हुई हैं, उनका यही था कि पहले जो सीटें हमारे लिए बची हुई थी खाली, जिनको जिन सीटों को अनारक्षित में जोड़ा गया था, उन सीटों पर नियुक्ति पत्र वितरण न करवाया जाए। अभी उनके प्रमाण पत्र पर जो उस पर क्या डिसीजन होगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय का, क्योंकि हाई कोर्ट सिंगल बेंच से उन्हें राहत मिली लेकिन डिवीजन बेंच से उन्हें राहत नहीं दी गई। वहाँ पे UPSSSC आयोग जीते, उसके बाद वे बहनें सुप्रीम कोर्ट गई हुई थी, तो अब उस पर आगे की डेट लग गई है 20 मार्च की, अभी उस पर सुनवाई होगी। लेकिन अभी फ़िलहाल में 277 सीटों पर नियुक्ति पत्र वितरण के लिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय से रोक है और ये 277 सीटें 8,831 में से हैं, ना कि 7,189 में से। यानी कि इन 277 में से मान लीजिए यहाँ पर लगभग 240 या 235, ये तो एग्जैक्ट आंकड़ा बताया नहीं जा सकता, लेकिन लगभग सवा दो सौ के आसपास आप मान करके चले, इतनी सीटें 7,189 में से माइनस होंगी। जो नोटिस जारी किया गया उस नोटिस में ये जल्दी जल्दी में नोटिस जारी कर दिया गया होगा, तो ये चीज़ें आप लोग भी समझ सकते हैं कि ये 277 सीटें जो हैं 7,189 में से माइनस नहीं होंगी, मतलब 6,992 छः हज़ार नौ सौ बारह है, माफ़ी चाहूँगा। तो इससे ज़्यादा बहनों को यहाँ पर नियुक्ति पत्र मिलेगा। दो सौ सतहत्तर सीटें आठ हज़ार आठ सौ इकतीस में से माइनस होंगी और लगभग सवा दो सौ के आसपास सीटें सात हज़ार एक सौ नवासी में से माइनस होंगी। तो लगभग जो है छः हज़ार नौ सौ तीस या छः हज़ार नौ सौ चालीस के आसपास तक जितने बहनें होंगी उन बहनों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, मैं किसी के ऊपर आरोप नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर एक सवाल यहाँ पर उठता है कि जब सत्रह फरवरी को सुनवाई हो गई थी सर्वोच्च न्यायालय में, तो क्या वहाँ पर विभाग को या फिर माननीय आयोग को या फिर माननीय सरकार को ये नहीं चीज़ें पता चलेंगी कि उस दिन सुनवाई में हुआ क्या या फिर कोर्ट ऑर्डर में क्या आने वाला है? ऐसा तो है नहीं कि कोई फैसला रिजर्व किया गया हो, उसके बारे में कोई जानकारी ना हो। जब इस तरह से सुनवाई होती है जिसका कोर्ट ऑर्डर इस प्रकार से जल्दी आ जाता है, जिसमें कोई फैसला सुरक्षित नहीं रखा जाता है, तो यहाँ पर चीज़ें पता रहती हैं सरकारी अधिवक्ता महोदय को कि उसमें क्या आ सकता है। उसके बावजूद यहाँ पर अगर नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की पूरी तैयारी की गई थी तो उसमें भी डेट कौन सी रखी गई थी? इक्कीस फरवरी की डेट रखी गई थी, यानी सत्रह के बाद चार दिन बाद की। आप अट्ठारह को भी डेट रख सकते थे, उन्नीस की भी डेट रखी जा सकती थी, बीस की भी डेट रखी जा सकती थी, या जितनी जल्दी हो सकता था उतनी जल्दी यहाँ पर नियुक्ति पत्र वितरण करवाए जा सकते थे। फिर यहाँ पर सेकंड सवाल ये होगा कि मान लीजिए पहले नियुक्ति पत्र वितरण हो गया होता तो क्या माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद फिर नियुक्ति पत्र वापस भी हो सकते थे? हो सकते थे, वो भी चीज़ें हो सकती थी। तो यहाँ पर फिर हमें सरकारी तंत्र के ऊपर पूरा भरोसा रखना होता है, माननीय सरकार के ऊपर, आयोग के ऊपर, विभाग के ऊपर, कि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है। अगर आप देखेंगे तो सरकारी नौकरियों में जब तक आप वेतन ना उठा लें तब तक, और उसमें भी अगर आप देखेंगे शिक्षा मित्रों वाला केस देखेंगे, वहाँ पर तो वेतन भी उन कहीं मिल गए थे उन लोगों को, उसके बाद भी आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट से उन लोगों का समायोजन रद्द हो गया था। तो ये सर्वोच्च न्यायालय का आदेश था, यहाँ पर कुछ भी नहीं हम लोग कह सकते, बस यहाँ पर हम लोग न्यायालय पर, न्यायालय की अगली सुनवाई का हम लोग वेट कर सकते हैं और जो भी अंतिम डिसीजन होगा उसी के बाद डिसाइड हो पाएगा कि इन दो सौ सतहत्तर बहनों को कब तक नियुक्ति पत्र मिलेगा, या फिर इसमें जो याचिकाकर्ता बहन है उनको भी इसमें समायोजित किया जाएगा। अब इसके आगे आप यहाँ पर समझने का प्रयास करिए कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये पचास गई है कट ऑफ you are की, जनरल की नहीं you are की, जनरल की कोई कट ऑफ नहीं होती है, अनारक्षित की कट ऑफ होती है। अनारक्षित में सभी लोग आते हैं, उसमें चाहे जनरल के बहनें हो चाहे ओ बी सी एस सी के। ओ बी सी की साढ़े बयालीस कट ऑफ है और एस सी की थर्टी फाइव कट ऑफ है। अब यहाँ पे आप बहुत ध्यान से अगर आप सुनेंगे तभी आपको चीज़ें यहाँ पर समझ में आ पाएंगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पर जो टू सेवेंटी सेवन, इसको मैं दो सौ पचास लेकर के चल रहा हूँ क्योंकि हमें सात हज़ार एक सौ नवासी में कितनी बहनें हैं वे ई डब्ल्यू एस की सीटें जिन पर अन्य अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ तो हमें केवल उन सीटों से मतलब है। कुछ बहनें प्रोविजनल में भी तो होंगी जो टू सेवेंटी सेवन सीटें हैं।
उन पर, उन सीटों पर जिनका सिलेक्शन हुआ होगा, तो हम यहाँ पर 250 मान के चलते हैं। तो मान लीजिए इस 250 में सपोज that for example जब यहाँ पर जनरल की मेरिट मान लीजिए बावन या तिरपन रही होगी, लेकिन 277 सीटें यूआर में और जोड़ दी गई, तो जनरल की मेरिट या यूआर की मेरिट कह लीजिए, यूआर की मेरिट और कम आई होगी, तो उस मेरिट के सापेक्ष उस मेरिट में जो भी अभ्यर्थी आए होंगे, चाहे वे जनरल के रहे होंगे, चाहे ओबीसी के रहे होंगे, चाहे एससी के रहे होंगे, उनका सिलेक्शन यूआर में होगा। अब यहाँ पर दिक्कत क्या होगी, जैसे अगर मान लीजिए नई मेरिट नई कट ऑफ का तो नहीं बता सकते हैं अभी, बस यहाँ पर ये हो सकता है कि सब कुछ पूर्व की भांति रहेगा, केवल उन 277 सीटों को रोक, रो, रोका जाएगा और 7189 में 277 में से जितनी भी बहनें होंगी इस लिस्ट में केवल उनका नियुक्ति पत्र रोका जाएगा। और ऐसा नहीं कि उनका नियुक्ति पत्र, उनको नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा, मिलेगा, लेकिन जब सर्वोच्च न्यायालय से आदेश हो जाएगा, जब ये मैटर निस्तारित हो जाएगा। यहाँ पर एक दूसरा पहलू ये भी हो सकता है कि मान लीजिए यहाँ पर इसमें से जो भी पहले सामान्य वर्ग की सीटें थी उसमें ये 250 सीटें जोड़ी गई थी, अब इन सीटों को उसमें से निकाल दिया जाएगा, तो ऑटोमेटिकली जो है यूआर की मेरिट ऊपर जाएगी। मान लीजिए यहाँ पर यूआर की मेरिट 51 चली गई सपोज that, ठीक है, या साढ़े इक्यावन चली गई या फिर बावन चली गई, तो इस मेरिट में जो जनरल के अभ्यर्थी होंगे वे तो बाहर होंगे। बाहर का मतलब है उनको नियुक्ति पत्र उनको रोका जाएगा, ठीक है, बाहर कोई नहीं होगा, नियुक्ति पत्र रोका जाएगा, अभी उनको नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा। इसमें जो ओबीसी की बहनें होंगी, मान लीजिए इसमें 100 या 70 80 90 बहनें ओबीसी वर्ग की थी जिनकी मेरिट अच्छी थी, और यूआर की जब मेरिट डाउन हुई 277 सीटें ऐड होने से, तो इन बहनों को भी वहाँ पर सिलेक्शन मिल गया, ना कि इन बहनों को अपने कैटेगरी में मिला। तो इससे क्या हुआ कि अपनी कैटेगरी की सीटें खाली रह गई और वहाँ पर जो कम मेरिट वाली ANM बहनें थी ओबीसी वर्ग की, उनका सिलेक्शन हो गया। इसी तरह से एससी वर्ग में भी कुछ बहनें जिनके नंबर 50 या 50 से ऊपर रहे होंगे और 277 सीटें जोड़ने से जितनी मेरिट डाउन हुई होगी उस मेरिट में अगर वे आए होंगे तो उनका सिलेक्शन यूआर में हो गया। तो इस तरह से उनकी वजह से उनकी कैटेगरी की भी सीटें खाली हुई होंगी, तो उन उन सीटों पर फिर एससी वर्ग के कम मेरिट वाले बहनों का सिलेक्शन हो गया, कम नंबर वालों बहनों का सिलेक्शन हो गया। इसी तरह से ओबीसी में भी। तो अब यहाँ पर मान लीजिए अगर वे बहनें वापस से अपने कैटेगरी में उनको समायोजित किया जाता है तो ऑटोमेटिकली ओबीसी और एससी की कट ऑफ भी हाई जाएगी। जैसे यूआर की कट ऑफ 1 से 2 नंबर हाई जाएगी, वैसे ही ओबीसी और एससी की भी कट ऑफ हाई जाएगी। ये दूसरा पहलू है जिसके होने के चांस कम है या बहुत कम है, हालांकि चर्चा इसी पर ज़्यादा चल रही होगी। तो केवल यहाँ पर आपको जानकारी दे रहे हैं, बाकी ऐसा कुछ अभी होने वाला है, क्या होने वाला है किसी को नहीं पता है। अभी जो चीज़ें लगभग होने वाली हैं कि 277 सीट्स देखी जाएंगी कि उनमें कितने अभ्यर्थी, कितने बहनें 7189 में हैं, उतने बहनों का वहीं पर नियुक्ति पत्र रोका जाएगा। मेरिट में कोई परिवर्तन नहीं, कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं।
प्रोविजनल की बहनों का अभी तो आगे का प्रोसेस होना है, उनका डीबी प्रेफरेंस, तो वहाँ पे जो बहनें होंगी 277 में से मान लीजिए वहाँ पे 50 बहनें होंगी, ऐसी बहनें जो ईडब्ल्यूएस की सीटों पर सेलेक्ट हुई होंगी, तो उनका तो अभी ऑटोमेटिकली नियुक्ति पत्र उनको मिल नहीं रहा है। तब तक हो सकता है कोर्ट का मैटर फाइनल हो जाए महीना में या फिर पंद्रह बीस दिन में। अभी तो डेट लगी है बीस मार्च की, अट्ठाईस मतलब फोर वीक्स के बाद की डेट ही लगी है बीस मार्च की, तो उसके बाद फिर ही हम लोग मान के चल सकते हैं कि बीस मार्च के बाद जब तक भी मैटर हो फाइनल हो पाए। लेकिन यहाँ पर सात हज़ार एक सौ नवासी में से जितनी भी बहनें ई डब्ल्यू एस की सीटों पर सेलेक्ट हुई होंगी किसी भी कैटेगरी में, मतलब पचास मेरिट के आसपास सभी बहनें, चाहे you are मतलब सात हज़ार एक सौ नवासी में आप हैं, आपको पता है, और आपके नंबर कितने हैं, अगर पचास या पचास से थोड़ा ज़्यादा हो, आधा नंबर, एक नंबर, सवा नंबर, डेढ़ नंबर ज़्यादा हो, चाहे आप जनरल कैटेगरी में हो या फिर आप ओबीसी में हो या फिर आप एससी में हो, हो सकता है कोई एसटी की भी बहन उनके नंबर अच्छे रहे हों, तो फिर इन बहनों को नियुक्ति पत्र अभी रोका जाएगा और शेष बहनों को नियुक्ति पत्र वितरण की जो डेट है कार्यक्रम की वो जल्द घोषित की जाएगी। यही जानकारी अभी तक की है। कोई भी नई मेरिट नई कट ऑफ को लेकर के जानकारी नहीं प्राप्त हुई है। जो चीज़ें बिल्कुल सही होंगी तभी आपको बता सकते हैं, ऐसे अनुमान से कोई चीज़ें बताना उचित नहीं होता है। जितनी जानकारी थी, जो चीज़ें अभी चल रही हैं, बस उसी के हिसाब से आपको बताने का प्रयास कर रहे थे। केवल 277 सीटें, उसमें भी जितनी जितनी बहनें सात हज़ार एक सौ नवासी में होंगी उन ई डब्ल्यू एस की सीटों पर जो सेलेक्ट हुई होंगी, केवल उतने बहनों का। अब वे बहनें जितनी भी हो जाए, सवा दो सौ हों, दो सौ बीस हो, दो सौ पैंतीस हो, दो सौ जितने भी हों, तो उतने बहनों का नियुक्ति पत्र रोकते हुए शेष बहनों को नियुक्ति पत्र दिया जा सकता है अभी भी सुप्रीम कोर्ट के आदेश आने के बाद भी, और उतने बहनों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बाकी आप देखेंगे कई न्यूज़पेपर में ये खबर भी आ गई है कि आज नियुक्ति पत्र नहीं बटेंगे। इसी तरह से जिलेवार नोटिस भी जारी की जा रही है कि नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा। तो आपको तो हमने बता दिया था रात को ही, हालांकि जो कोर्ट वाली चीज़ें हैं हमें कल दोपहर को ही पता थी, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि आप लोगों का नियुक्ति पत्र वितरण नहीं हो पाएगा। हमें लग रहा था कि उसमें कुछ होगी कंडीशनल, या फिर सरकार की तरफ से कोई स्पेशल अपील लेकर के पहुंच जाए सर्वोच्च न्यायालय में कि सर हमने तो नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम की पूरी तैयारी कर ली है, तो हमें वितरण किए करने दिया जाए। अगर वहाँ पर कुछ बहनें अगर आती हैं तो उन, उनके लिए हम सीटें समायोजित करेंगे। सरकार के पास रास्ता था इस चीज़ का कि अगर ये बोलते कि हम सीटें समायोजित करेंगे, हमारे पास सीटें और हैं, तो उस स्थिति में यहाँ पर ये जो भी कोर्ट ऑर्डर आया हुआ है 277 सीटें छोड़ने के लिए, फिर ये कोर्ट ऑर्डर, फिर इसमें कोई दिक्कत नहीं होता, यानी यहाँ पर भी हम लोग नियुक्ति करा सकते थे। तो ये सरकार के ऊपर पूरी तरह से था, उनको ये चीज़ें कोर्ट में अगर रखनी थी बात कि सर हमारे पास और भी सीटें हैं, हम उन सीटों पर समायोजित कर लेंगे, जैसे शिक्षा मित्रों वाले केस में किया गया था, उनके लिए सीटें ऐसे ही छोड़ने के लिए आदेश था सर्वोच्च न्यायालय से, लेकिन वहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से बोला गया कि हमारे पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह और विज्ञापित पद हैं, अगर आपका फैसला आएगा तो वहाँ पर टोटल सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस शिक्षा मित्र थे, तो वहाँ पर यह बोला गया कि हम इन शिक्षा मित्रों को समायोजित करेंगे, लेकिन अभी हमें भर्ती कर लेने दी जाए। पूरी जितनी उनहत्तर हज़ार सीटें थी उनमें भी जितनी सड़सठ आठ सौ सड़सठ की पूरी लिस्ट आई थी।
तो इस तरह से वहाँ पर भर्ती की गई थी। यहाँ पर भी की जा सकती थी, यहाँ पर तो कुछ ही याची बहनें, यहाँ पर तो यहाँ, यहाँ बल्कि आप देखेंगे उनहत्तर हज़ार में सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस शिक्षा मित्र थे, जबकि आपकी भर्ती में तो बहुत कम, कितने याची होंगे, दस ग्यारह बारह अधिकतम होंगे सभी, नहीं नहीं इतने लोग नहीं हैं, पाँच ही लोग हैं यहाँ पर हैं, टोटल पाँच लोग हैं जो सुप्रीम कोर्ट में हैं। हाई कोर्ट में दस ग्यारह लोग थे, सुप्रीम कोर्ट में पाँच ही बहनें हैं। तो उतनी सीटें आप समायोजित कर सकते थे सरकार की तरफ से, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और हमें अगर आप हमसे पूछेंगे तो हमें एक प्रतिशत भी नहीं लग रहा था कि यहाँ पर भर्ती में ये सीटें छोड़ने के लिए कुछ ऐसा भी आदेश आ सकता है माननीय सर्वोच्च न्यायालय से। हमें लग रहा था कि सरकार ने वहाँ पर कोई ना कोई वहाँ पर उन्होंने रास्ता निकाला होगा। और सत्रह तारीख को सुनवाई होने के बाद भी आप लोगों की नियुक्ति पत्र वितरण की तैयारी चल रही थी, तो बहुत उम्मीद थी कि नहीं इस बार कोई दिक्कत नहीं होनी है। लेकिन जब सर्वोच्च न्यायालय का आदेश आया उसके बाद से ही चीज़ें लगभग कंफर्म हो गई थी कि अब यहाँ पर दिक्कत होने वाली। फिर भी हमने इंतज़ार किया, हमें लगा शायद जो है आज की डेट में सरकार की तरफ से भी स्पेशल अपील लेकर के सर्वोच्च न्यायालय पहुँच जाए कि सर हमें भर्ती करने, हमें नियुक्ति पत्र वितरण करने दिया जाए, हम उतनी सीटें और समायोजित कर लेंगे, हमारे पास और पद हैं। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और विभाग की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जारी कर दी गई। तो ये कुल मिलाकर के अपडेट थी। ANM 9212 भर्ती में नियुक्ति पत्र वितरण होना था और यहाँ पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश और यहाँ पर सरकार की तरफ से जैसे भी पैरवी की गई या फिर जितने भी याची बहनें हो उनके लिए भी आप सीटें समायोजित करने का एक रास्ता निकाला जा सकता था, लेकिन यहाँ पर ऐसा हुआ नहीं। शेष आगे की जो भी जानकारी, जो भी सही अपडेट होगी आपको हम देते रहेंगे। धैर्य बनाए रखें आप सभी, परेशान ना हो, क्योंकि इसमें क्या किया जा सकता है, सब कुछ यहाँ पर सरकार के हाथ में था।